स्यूटी 2024 के अंदर सबसे पॉपॉलर रहने वाली यूनिवसिटी अगेन हुई है डैली यूनिवसिटी जिस के अंदर 28 लाक रिजिस्ट्रेशन हुए हैं चौकने की बिल्कुल भी जोरत नहीं है स्यूटी के अंदर ही total 40 लाक रिजिस्ट्रेशन हुए तो यह डैली जिसमें बोला गया है विट 26 लैक अप्लिकेशन डेली उनिवर्सिटी लीड सी उटी यूजी 2024 रह गया है 26 लैक रजिस्टेशन आप समझ सकते हैं कि वह सुटल अप्लिकेशन के बारे में बात करें तो इसका कुछ क्राइटीरिया जो कि मैं समझ पा रहा हूं दे आर काउंटिंग टोटल नमर आफ कॉंबनेशन और इस्टूडेंट्स मैंशनिंग दियर नेम इन स्यूटी अप्लिकेशन फॉर्म डेली उनिवर्सिटी वो किस तरीके से देख बार ध्यान से देखते हैं यहां मेरे ख्याल से जो हो रहा है कॉंबनेशन को भी काउंट करके लिया जा रहा है यानि कि किस तरीके से देखते हैं अगर एक स्टूडेंट ने यूनिवर्सिटी ऑफ डेली के अंदर स्लेक्ट करें हैं पाच कोर्सिस तो यह पाच अप्लिकेशन कहलाएंगी तब तो जाके य यूटि के पार्टिसीपेंट स्टूरेंट से सफने डैल यूनिवर्सिटि का नाम लगवग लगवग 20 को कर दों संसों कर बेंचन करा है कि दस तोने आपने अपको माना है वहां पहपे उस तरहीुक्त अपना नाम डाला है इस तरीके शेक्ले से आप लोगों के जो है 26mo पिछले साल के बारे में बात कर तो 28.3 लाक रिजिस्टेशन बोला जा रहा है लास्टे 28.3 लाक रिजिस्टेशन ते डेली सुटी के जैपर 5.1 लाक रिजिस्टेशन हो आप लोको आप लोकोगों को देखने को मिले हैं एक लाक से ज्याधा रिजिस्टेशन और पांच एस जी ज्यादा रिजिस्टेशन अब यह इंदर जो टोफ युनिवसिटी मैं एमिटी फ् economically नाम डाल देने से अगर 28 लाग 26 लाग स्टूडेंट्स ने डियू में नाम डाल दिया है तो क्या सबको मिल जाएगा एडमिशन ऐसा नहीं होता करेंगे वह स्टूडेंट्स एक्शली मैं किलाएंगे डैली उनिवर्शिटी के कैन रिट अब जैसे कि एक साइकोलोजी बताता हूं जो कि हमारी साइकोलोजी सभी की होती है पैसे दिये पूरा वसूल करेंगे तो यहां पर क्या होता है कि वह या यूनिवर्शिटी का नाम करेंगे चाहिए बच्चा हो आंदरा का चाहिए जमू का सब स्टूडेंट अपना नाम तो मैक्सिम डालेंगे ना यूनिवर्शिटी के तो एप्लिकेशन फिल करने में कोई रिस्ट्रिक्शन तो है नहीं तो यूनिवर्शिटी का नाम मैंशन करने वाले हैं 26 लाग पे Delhi University में admissions के लिए apply करा था तो ये जो 26 लाग के student है इसमें से लगबग 30 लाग student है जो Delhi University का actually में application form fill करेंगे सिर्फ CUT का application form fill कर देने से आप लोगों का गाम नहीं चलेगा आपको इसके बाद भी जो है आगे युनिवोशन के application form fill करने पड़ेंगे वही कहलाता है actual application form का count अभी कितने भी लाग आजए कोई फरक नहीं बढ़ता 2.5 लाग student जो है 80,000 seat के लिए fight करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर admission मिल सकता है मिलेगा popular courses में बहुत tough competition आप लोगों को लेकिन जो least popular courses है उनके अदर आप लोगों को easily admission मिल सकता है यहाँ तक कि इतने number of application होने के बावजूद भी Delhi University के अंदर पचले साल 7,000 seat एक खाली रह गई थी तो भाई इतने सारे number of applications के बाद भी क्या Delhi University पर seat खाली रह जाती है बिल्कुल रह जाती है तो आप लोगों को भाई अभी से अपने courses की preferences बनानी है अपने colleges को target करना है जिस course में admission लेना चाहते हो उसके लिए मेहनत करनी है और मेहनत करने के लिए higher education के साथ जुड़ सकते हैं अब इसके अंदर आप लोगों को CUT plus IPCT की entrance exam की preparation आप लोगों को जाके courses के अंदर online course हमारा देखने को मिल जाएगा CUT plus IPCT जाम में मिल जाता है यहां पे इतना महंगा क्यों मिल रहा है तो भाई quality है तभी महंगा है बाकी सारे students जो हमारे पास बाकी जगों से जॉइन करके आ रहे हैं बोलते हैं हमने course and roll कर लिया वहाँ पे देखा था भाई coupon चल रहा था हमको बहुत अच्छा discount में लिया लेकिन जब हमने admission ले लिया तो कोई हमको पूछ नहीं रहा है यहां पे आप लोगों को मिलेगी one-on-one interaction one-on-one counseling पूरा admission का support higher education की application अभी जाके download कर लिजे special discount आप लोग के लिए चल रहा है more than 35 universities के entrance exam की preparation साथ में लोगों मिलेगा admission support और यह admission support तो आप लोगों के लिए